So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं फ्यूचर ग्रुप और Alok Industries लिमिटेड के बारे में। कहीं ना कहीं दोनों ही स्टॉक मुकेश अंबानी से रिलेटेड है और यहाँ पर अगर देखा जाए तो रिलायंस ने जो डील थी उसे यहाँ पर ठुकराया था, बट एक बड़ी अपडेट यहाँ पर आ रही है, यहाँ पर एक बड़ी न्यूज़ आ रही है, उसे हम देखने वाले हैं। और Alok Industries में अगर देखें तो पिछले कुछ टाइम से गिरावट आ रही है। एक टाइम को अच्छी बढ़त भी थी, दो रुपये के लगभग स्टॉक में एक गेन भी देखने को हमें मिला था, बट अभी अगर देखा जाए तो स्टॉक यहाँ पर गिरता हुआ नज़र आ रहा है। बट उसको भी देखेंगे कि आखिर गिरावट कब रुकेंगी और यहाँ पर फ्यूचर ग्रुप में क्या न्यूज़ है हम उसे भी देखने वाले हैं। आखिर इस न्यूज़ को हम काफ़ी बड़ी न्यूज़ कह भी सकते हैं, काफ़ी तगड़ा इम्पैक्ट इसके ऊपर पड़ने वाला यहाँ पर मंडे के दिन। तो क्या न्यूज़ है, क्या अपडेट्स हैं, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल The Mahajan Trader को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलते हैं गाइस फ्यूचर ग्रुप के ऊपर। सो गाइस, यहाँ पर न्यूज़ आ रही है फ्यूचर ग्रुप से रिलेटेड और वही अगर देखा जाए फ्यूचर ग्रुप की ही कंपनी है Future Enterprises. तो यहाँ पर अगर देखा जाए Future Enterprises offer one time settlement via sale of assets. तो यहाँ पर Future Enterprises ने यहाँ पर एक सॉल्यूशन निकाला है और वो सोच रहे हैं कि यहाँ पर जो उनके एसेट्स हैं उन्हें यहाँ पर बेच बेच दिया जाए और यहाँ पर एक सेटलमेंट किया जाए। मान लीजिए आपके ऊपर कोई कर्जा है और बिल्कुल जिसके ऊपर कर्जा है वो अपनी जो भी सिक्योरिटीज़ है, जो प्रॉपर्टीज़ है वो आपके नाम कर सकता है। तो उसी तरीके का ये सेटलमेंट हो सकता है। तो यहाँ पर क्या सेटलमेंट होने वाला है वो देख लेते हैं। Future Group of which FEL Future Enterprises Limited जिसका नाम है, is a part failed to clinch a. यहाँ पर ए वाली न्यूज़ है गाइस जो डील के बारे में यहाँ पर बताया गया, जो रिलायंस से डील थी वो तो यहाँ पर बिल्कुल फेल्ड हो गई थी। और उसके बाद अगर देखा जाए तो यहाँ पर कोई भी ऑप्शन इनके पास बचा नहीं है। तो Future Enterprises has offered one time settlement O T S के थ्रू वन टाइम सेटलमेंट जिसे कहा जाता है। और वही अगर देखा जाए indicating forty six recovery percent recovery for secured creditors. तो यहाँ पर कहीं ना कहीं जो डेब्ट है, इनके ऊपर डेब्ट है, उसे यहाँ पर सेटल करने की तैयारी है। जो इनके पास जो भी चीज़ें हैं वो यहाँ पर भेज दी जाएंगी और कैसे भेज दी जाएंगी वो यहाँ पर देखना होगा। तो देखना होगा कैसे अपने पैसों को गेन करता है, कैसे आगे बढ़ता है। और यहाँ पर जो kishore biyani है यहाँ पर उन्होंने क्लियरली कहा है तीन हज़ार तीन सौ उनसत्तर करोड़ के आसपास की रिकवरी यहाँ पर हो सकती है और जो डेब्ट है वो लगभग छः हज़ार सात सौ तेरह करोड़ के आसपास का। तो यहाँ पर किसके क्या होगा, किसके थ्रू ये बेचा जाएगा वो भी यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। तो काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जो यहाँ पर इम्पोर्टेंट है। तो वही अगर देखोगे तो कहीं ना कहीं Future Enterprises ने भी लास्ट टाइम एक अच्छी यहाँ पर देखा जाए तो क्लोजिंग दी थी। Future Enterprises लिमिटेड यहाँ पर कई सारे जो अपने एसेट्स हैं उनको यहाँ पर बेचने की तैयारी से पहले भी काफ़ी कुछ डिफ़ॉल्ट हुआ है कर्जा इन्हें चुकाने में और तीन रुपये जीरो पाँच पैसे पे स्टॉक ने यहाँ पर क्लोजिंग दी थी। One point sixty seven percent के हिसाब से बढ़ा था। वही अगर देखा जाए फ्यूचर इन कंज्यूमर में कोई बढ़त हमें देखने को नहीं मिली, वही की वही ये स्टॉक घूम रहा है। तो ही अगर देखा जाए फ्यूचर रिटेल लिमिटेड की मैं बात कर रहा हूँ तो यहाँ पर फ्यूचर रिटेल में अगर देखें तो स्टॉक में छः रुपये सत्तर पैसे के लेवल पे स्टॉक यहाँ पर क्लोजिंग देता हुआ नजर आया था कल के दिन और zero point seventy four percent के हिसाब से ये शेयर गिरा है। साथ ही बात करें FLFL की, यानी फ्यूचर लाइफस्टाइल फैशन लिमिटेड की, तो यहाँ पर फ्यूचर लाइफस्टाइल फैशन लिमिटेड में अगर देखें तो स्टॉक सत्रह रुपये चालीस पैसे के लेवल पे यहाँ पर क्लोजिंग देता हुआ नजर आया था। ज़ीरो पॉइंट पचहत्तर पैसे तक की एक अच्छी बढ़त देखने को मिली। यहाँ पर स्टॉक में अगर देखें तो फोर पॉइंट फिफ्टी परसेंट के हिसाब से शेयर बढ़ा है, तो इंक्रीमेंट भी अच्छा नज़र आ रहा है। सो गाइस, अब बात कर लेते हैं Alok Industries लिमिटेड की। तो Alok Industries लिमिटेड में आखिर चल क्या रहा है? Alok Industries लिमिटेड की अगर बात करें तो बीस रुपये पचानवे पैसे के आसपास स्टॉक क्लोजिंग देता हुआ नजर आया। गिरावट की बात करें तो ज़ीरो पॉइंट अड़तालीस परसेंट तक की गिरावट है। इस गिरावट को ज़्यादा हम कह नहीं सकते। वही अगर देखें मार्केट कैप के हिसाब से अभी भी ये मिड कैप स्टॉक है, ten point twenty eight thousand crore का मार्केट कैप है। ओपन हुआ था ये share twenty one point twenty five rupees के आसपास और स्टॉक ने हाई भी लगाया था twenty one point forty rupees के आसपास का। और लो की बात करें तो यहाँ पर ट्वेंटी पॉइंट सिक्सटी रुपीज़ के आसपास का लो भी है। सो लेवल्स यहाँ पर शानदार हैं Alok Industries लिमिटेड में। यहाँ पर गैस क्या लेवल्स हैं, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो कहीं ना कहीं स्टॉक में एक गिरावट नजर आई, बट हमारे पास पहले से ही लेवल्स हैं। इन लेवल्स के बारे में पहले भी आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ। यहाँ पर मैंने एक पैटर्न क्रिएट किया था, कुछ इस तरीके का पैटर्न हमने बनाया था, उसके बेसिस पे यहाँ से स्टॉक में एक फॉल हमें देखने को मिला, बिल्कुल एक गिरावट आई थी। स्टॉक ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया। फिर यहाँ पर मैंने बोला था कि अगर ये इस लेवल को ब्रेक कर देता है, काफ़ी टाइम इसने रिजेक्शन यहाँ पर झेला है, तो इस लेवल को अगर ये ब्रेक करता है तो अच्छे रिटर्न्स देने की एबिलिटी स्टॉक में है। और वही अगर देखा तो बीस रुपये से स्टॉक बढ़ना स्टार्ट हुआ और रिटर्न कब तक के दिए हैं गाइस, लगभग बाईस रुपये के आसपास रिटर्न यहाँ पर दिया है। तो बिल्कुल दो रुपये तक की एक अच्छी बढ़त हमें इस स्टॉक में देखने को मिली थी। बट यहाँ पर अगर देखा जाए तो कई लोगों ने प्रॉफिट बुक किया होगा, कई लोगों ने यहाँ पर प्रॉफिट बुक किया होगा। फिर उसके बाद हुआ क्या, स्टॉक में एक गिरावट हमें देखने को मिली और स्टॉक यहाँ से गिरना स्टार्ट हुआ। तो यहाँ पर एक फॉल हमें देखने को मिला, फिर स्टॉक ने इसी लेवल पे सपोर्ट लिया। तो मैं पहले भी बोल चुका था कि यहाँ पर स्टॉक सपोर्ट ले सकता है और स्टॉक ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है। तो गाइस वही अगर देखें तो कल क्या, मंडे के दिन क्या सिचुएशन यहाँ पर क्रिएट हो सकती है, तो यहाँ पर ऑलरेडी स्टॉक सपोर्ट ले चुका है, यहाँ पर भी स्टॉक सपोर्ट ले चुका है, तो यहाँ से एक बढ़त का बढ़त ही देखने को हमें मिलेंगी। यहाँ पर अगर देखें तो कहीं ना कहीं स्टॉक यहाँ से गिरा है, यहाँ से स्टॉक में एक फॉल हमें देखने को मिला है। तो यहाँ से शेयर गिरा, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया। तो यहाँ पे अगर ब्रेकआउट मिल जाता है गाइस तो यहाँ पर बाईस रुपये तक भी ये शेयर जा सकता है। बाईस से तेईस रुपये तक भी ये शेयर जाने के लिए यहाँ पर बिल्कुल तैयार है। बाईस रुपये पचास पैसे तक की भी अच्छी बढ़त आ सकती है। बट आपको तभी इन्वेस्ट करना है जब स्टॉक में ब्रेकआउट मिला है। बिना ब्रेकआउट के स्टॉक में आपको बिल्कुल भी इन्वेस्टमेंट नहीं करना है। तो बिल्कुल गाइस यहाँ से स्टॉक गिरा, फिर गिरा, फिर बढ़ा, फिर यहाँ पर से बड़ा हाई। तो यहाँ पर जो बड़ा हाई है एज अ लॉन्ग टर्म के हिसाब से हम क्या रख सकते हैं, तो शॉर्ट टर्म बेसिस पे अगर आप देखो देखोगे तो यहाँ पर स्टॉक में क्या नज़र आ रहा है। यहाँ से स्टॉक में गिरावट आई, फिर यहाँ से स्टॉक ने सपोर्ट लिया। वही अगर देखें तो स्टॉक ने फिर से रेजिस्टेंस यहाँ पर लिया है। फिर उसके बाद अगर देखा जाए तो कंटिन्यू इसमें गिरावट आई। तो यहाँ पर कई टाइम हम सोच रहे हैं कि स्टॉक हो सकता है यहाँ पर सपोर्ट ले लें, बट गाइज यहाँ पर चांसेस ज़्यादा है कि स्टॉक यहीं से बढ़ना भी स्टार्ट कर सकता है। कुछ इस तरीके के लेवल यहाँ पर क्रिएट हो सकता है। तो यहाँ पर क्या, क्या करें उसमें आप सोच रहे होगे। तो गाइज यहाँ पर आपको तभी इन्वेस्ट करना है जब चौबीस रुपये के लेवल को ही ब्रेक करें, क्योंकि यहाँ पर ब्रेकआउट अगर मिलता है तो स्टॉक में एक अच्छी बढ़त आएंगी, पैंतीस रुपये तक के भी हाई लग सकता है। यहाँ पर कई बार ऐसे पैटर्न्स बने हैं गाइस, यही से स्टॉक यहाँ से ही ब्रेकआउट दे दिया तो हो सकता है यहाँ यही से ही ब्रेकआउट दे दें। तो वही अगर देखें तो कहीं ना कहीं एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट भी यहाँ पर बन जाता है। तो देखना होगा आगे क्या होता है। तो यहाँ पर देखो बिल्कुल ब्रेकआउट मिला, स्टॉक ने हाई लगा, फिर साइडवेज, फिर हाई लगा, फिर साइडवेज, फिर हाई लगा। तो स्टॉक का नेचर ही कुछ ऐसा बन चुका है। और यहाँ पर एज अ लॉन्ग टर्म के बेसिस पे क्या आप कर सकते हो, यहाँ पर अगर देखा जाए तो तिरपन से साठ रुपये के करीब से स्टॉक गिरा था, यहाँ से एक बढ़त आई, फिर गिरा, साइडवेज चल रहा है, साइडवेज चल रहा है। अगर यहाँ पर मिलता है ब्रेकआउट तो स्टॉक तिरपन रुपये का जो टारगेट है इसी तरीके से अचीव कर सकता है। तो गाइस यहाँ पर हमने फ्यूचर ग्रुप के बारे में क्या न्यूज़ थी हमने उसे देख लिया, फिर उसके बाद हमने Alok Industries को भी यहाँ पर देख लिया है। तो वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.